गुड मॉर्निंग बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग। आज का जो वीडियो है सीए इंटरमीडिएट स्टूडेंट्स के लिए है जो Group 1 में अपेयर होने जा रहे हैं मई 21 एग्जाम में। ठीक है जी, जैसे कि आपको पता है हमारा जो पेपर नंबर 3 है सीए इंटरमीडिएट का Group 1 का पेपर नंबर जो 3 है वो है Cost and Management Accounting का। ठीक है जी, इस लेक्चर में हम उस सब्जेक्ट के बारे में, हमारे Cost and Management Accounting के सब्जेक्ट के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं कि हमारे क्या हर चैप्टर की वेटेज होगी, ठीक है, क्या पूरे सिलेबस में से कौन से चैप्टर पे ज़्यादा हमें फोकस करना है, मतलब इंपॉर्टेंट चैप्टर कौन से हैं, उनमें से क्या-क्या टॉपिक पे हमें ज़्यादा फोकस करके रखना है, कहाँ पे ज़्यादा अटेंशन देनी है, कहाँ पे कम अटेंशन देनी है। ठीक है जी, तो चलिए बात करते हैं। जैसे कि आपको पता है पेपर नंबर 3 जो हमारा है Cost and Management Accounting वो 100 मार्क्स का है। अब इसमें सबसे पहले अगर हम बात करें, पहला जो हमारा चैप्टर है जो मेन है जिसमें हम लोग कॉन्सेप्ट्स क्लियर करते हैं, जिसको क्या बोलते हैं overview of cost and management accounting, इसकी जो वेटेज है 10 से 15 नंबर है। इसमें आपका साथ में आ जाता है 10 से 15 नंबर की वेटेज में, मतलब 100 का 10 या 50%, मतलब 10 से 15 नंबर जो है element of cost and preparation of cost sheet भी आ जाता है। ठीक है, मतलब नंबर 1 कॉस्ट शीट, नंबर 2 इंट्रोडक्शन टू कॉस्ट। इसका मतलब क्या है, 5 नंबर का आपका मोस्टली थ्योरी, थ्योरी का क्वेश्चन आता है, 5 नंबर का थ्योरी का क्वेश्चन आता है मोस्टली 4 से 5 नंबर का, और एक क्वेश्चन ज़्यादातर आता है कॉस्ट शीट का 10 नंबर का। ठीक है जी, 10 नंबर का कॉस्ट शीट का क्वेश्चन आता है पेपर में। ठीक है जी, आगे चलते हैं बच्चों, ascertainment of cost and cost accounting system. अब कॉस्ट accounting सिस्टम 35 से 40 नंबर की वेटेज है यहाँ पर। अब इसमें क्या क्या आ जाता है, मटेरियल कंट्रोल है, ठीक है जी, लेबर कंट्रोल है, ओवरहेड है, ठीक है, और साथ में आपके क्या क्या है, एबीसी है, और non integral, integral accounting system, difference between non integral, integral मतलब थ्योरी है ये तो, ठीक है, और रिकंसिलेशन। मतलब आपकी 35 से 40% की वेटेज में कौन कौन से चैप्टर हो गए, material plus labour plus overhead plus cost accounting system. Cost accounting system में आप कह सकते हो आपका सीआरएस आ जाता है, कॉस्ट रिकंसिलेशन स्टेटमेंट, प्लस आपका क्या आ जाता है, नॉन इंटीग्रल प्लस इंटीग्रल। ठीक है जी, ये आपके 5 चैप्टर कितने नंबर से हैं, 35 से 40 मार्क्स में। मटेरियल, लेबर और ओवरहेड इक्वली इंपॉर्टेंट है थ्योरी प्लस प्रैक्टिकल के लिए।
अगर आप कहो कौन सा चैप्टर ज़्यादा इंपॉर्टेंट है थ्योरी के लिए, क्या कितना कौन सा प्रैक्टिकल के लिए, दोनों थ्योरी और प्रैक्टिकल के लिए इक्वली इंपॉर्टेंट है जितनी भी हमें थ्योरी आती है। ठीक है, मटेरियल में से एक क्वेश्चन आपका प्रैक्टिकल आएगा ही आएगा। जैसे कि आपको पता है ज़्यादातर ईओक्यू वाला क्वेश्चन आता है जी, ठीक है, इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी वाला, ठीक है। लेबर में आपको छोटा क्वेश्चन जो आ जाता है तीन से चार नंबर का, वो आपको आ जाता है लेबर टर्नओवर वाला, और एक क्वेश्चन आ जाता है मोस्टली रेमुनरेशन एंड इंसेंटिव का, ठीक है जी। ओवरहेड में आपको प्राइमरी और सेकेंडरी डिस्ट्रीब्यूशन का या मशीन आवर रेट का आपको मोस्टली क्वेश्चन आ जाता है, ठीक है। कॉस्ट रिकंसिलेशन स्टेटमेंट आपकी चार नंबर में या पाँच नंबर में आ जाती है, ठीक है। अगर कई बार क्या होता है कंबाइंड आ जाती है, cost sheet plus cost reconciliation आ जाता है, ठीक है, या फिर non integral integral plus CRS आ जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से हमारे को थर्टी फाइव से फोर्टी परसेंट की वेटेज है इस सब्जेक्ट, इस चैप्टर में, इन चैप्टर्स में। उसके बाद पच्चीस से तीस परसेंट है मेथड ऑफ कॉस्टिंग। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये चैप्टर बहुत ही अच्छे तरीके से, बहुत ही पकड़ से, मजबूती से करने वाले हैं। सिंगल यूनिट मतलब यूनिट कॉस्टिंग, ठीक है जी, जॉब, बैच, कॉन्ट्रैक्ट, प्रोसेस और operating costing, service costing, operating costing, ये सारे के सारे चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है। जॉब, बैच और सिंगल आपको पता है छोटे छोटे चैप्टर हैं, ये टोटली तीनों के तीनों आप चैप्टर कह सकते हो based upon cost sheet, totally जो है बेस्ड अपॉन कॉस्ट शीट्स हैं जी, ठीक है जी, कॉस्ट शीट के बेस्ड है, इसलिए इन तीनों चैप्टर में बहुत अच्छे से, बहुत आसानी से कम समय में आपका हो जाएगा। उसके बाद कॉन्ट्रैक्ट, प्रोसेस और सर्विस, समझ लीजिए इन तीनों में से एक के क्वेश्चन आपको आएगा ही आएगा। कॉन्ट्रैक्ट एक प्रोसेस में से, एक सर्विस में, ठीक है जी, इन तीनों में से एक एक क्वेश्चन आपका आने वाला बनता है। उसमें से नेक्स्ट है जो लास्ट पार्ट है, सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग, ठीक है जी, सबसे ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग ये चैप्टर्स हैं आप, स्टैंडर्ड, मार्जिनल, बजटरी। बजटरी आपका थ्योरी प्लस प्रैक्टिकल दोनों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, और मार्जिनल और स्टैंडिंग स्टैंडर्ड जो है आपको पता है ये प्रैक्टिकल पर्पस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है जी। तो मतलब क्या है, बीस से पच्चीस नंबर की वेटेज यहाँ पर है, मतलब यहाँ पर जो ज़्यादा चांसेस होते हैं वो मार्जिनल और स्टैंडर्ड के होते हैं, ठीक है जी। अगर हम चार अटेम्प्ट्स की बात करें, बजटरी कंट्रोल पे ज़्यादा फोकस हो रहा है, ठीक है जी, हर बार एक क्वेश्चन बजटरी कंट्रोल का आ रहा है और मार्जिनल या स्टैंडर्ड में से एक क्वेश्चन आ रहा है।
ठीक है जी। तो मतलब क्या है, इस तरीके से हमारे पूरे जो Cost and Management Accounting का हमारा पेपर है उसमें हमारी इस तरीके से वेटेज है सारे पूरे के पूरे सिलेबस की। ठीक है जी। तो ये हमारा था CA Inter का paper number 3 Cost and Management Accounting, जिसमें हमने डिस्कस किया कि इंपॉर्टेंट चैप्टर कौन से हैं, किस तरीके से एग्जाम में वेटेज बनती है। आज के लिए इतना ही बच्चों। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन दबाना मत। थैंक यू बच्चों।